नमस्कार दोस्तों आउ सीखिए आज के चनल में आप सभी का स्वागत्य हैं मेरा नाम कढा ke और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप लिए。 कि आप इंग्ले सुर्ण से अंग्लिस लिए करते हैं तो ये वीडियो सिफ आप के लिए हैं वीडियो देखने से पहले एक चीज बोलूँगे, वीडियो को पूरा देखे, तब यह आप अच्छे से समझ पाएंगे, चले शुरू करते हैं, अगर आप हमारी और वीडियो देखना चाहते हैं, तो लाल कलर कर बटन दबा देज़े, सब्सक्राइब कर जैसे कि आप देख सकते हैं, और आप अपनी परिशानी को आसनी से हल कर सकते हैं, प्ले लिश्ट आजए कि उसके बाद अगर आप प्ले लिश्ट देखना चाहते हैं, कम्मिनेटे टैप भी है, अगर आपको कोई भी जानकारी हमसे जुड़ी हो, जानना चाहते हैं, तो देख सकते हैं, तो आ भzie हो हो इसे डाउनलोड कर सकते हैं आप एक प्ले स्ट्रोर पर आको आना है यहां पर लिखना है किट्स स्पाइर Dलं। हुझंग लेर नहीं एस तरीके से पीज आ जालैगा। और आपको इसे डाउनलोड कर लेना हैं डाउनलोड करने के पाथ पहला जो पेज ओपन होगा व आप सबसे पहले लिए थे तो उसे आप अर्ट करती वहों होगा कि अफको बता ही, आप पर सब सबसे पहले मैं के मैं अलिफेमेर खborन अलफ़ लिए ON अब पर एंपल दीखने के लिएक्रिया। अब हैशो अब पर में 연 मनातिती हूं से फि मैं हो भी सही सहूना लिख दिया है पर म Febru कुछ गलते भी करके आपको दिखाऊँ ता कि आप लोग सबसके कि किसे कैसे आपको लिखना है यहाँ पर लिखना है यहाँ पर दीक Bak最近 Bu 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 A कि उल्च तो उनिता है और ना यहाँ पर सब्सक्राइब मैंने इहाँ का लिग लें ताता इसे दुवारा से वो words लिखा हुआ साई से आजागा ताकि आपको पता चल जाएगी आपने क्या गलती करिए अब यहाँ पर brown है अब brown को अगर गलत करते हैं तो वहाँ पर right आजाएगा अब अगर आपको नहीं पता है कि इसको किस तरी कैसे लिखना है तो आप help का button दवा के उसे देख सकते हैं कि इसे किस तरी कैसे लिखना है उसके बाद आप practice कर सकते हैं अच्छे से आपको अगर boring लगे तो आप जादा मत कीज़े थोड़ा थोड़ा कीज़े ताकि आप आगे अच्छे से लिख सकें यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने लिखा अच्छे से यहाँ पर आगे पीछ भी कर सकते हैं नैश्ट जयाने की आगे कर सकते हैं और पीछी के लिए अपको प्रिविव करना है आपको पता चल जागा कि आपने क्या गलती करिए मुझे बस जो प्राप्लम होई वह यही थी कि इसमें थोड़ी एड आई तो एड की थोड़ी सी प्राप्लम आपको रहेगी बड़ा डाउनलोड कीजिए एक बाद ट्राइक कीजिए अकर आपको पसंद आता है तो आपको पता चलेगा कि आप क्या क्या गलतीया करते हैं आपको कितना लिखना आता यह भी आपको साथ के साथ पता चलता रहेगा तो यहां पदी की पूरी लिष्ट देर के ताकि आपको पहले स्टार्डिंग के जो छोटी-चोटी चीजे वह आने चाहिए मैं गारंटी से क क्या सकते हैं कि काफि सारे रोग आते हैं जिनने चोटी-चोटी चीजे डिखने में बहुत जादा गलतिया पर आपको देख रहे हैं तो अगर आप प्रैक्टिस करना है चब आपको पढ़ना आ आजाएगा यह सब चीजे तो मैं आपको उसके बाद बताउंगे आपको क्य करना है तो यहां पर मैंने इसलिए यह चीज़ आपको बताई है ताकि इसमें काफी सारी चीज़ है जो आपको वर्ड मीनिंग सीखनी भी चाहिए क्योंकि आपको वर्ड मीनिंग अगर आप यूटूब पर देखेंगे तो आपको एक चीज की पता चल जाएगी दूसरी शाँ हरacy साहच को साल हैं यह आपको आहिक जयर आपको ख़ Strand कर सकते तुरूप अनुझ मिन पता है तो इसको डूज मेन आपको आपको किस तारीके से बतारे तो यहां पर देकर पाए आप साहगे तो रिखेग यहां किस तरीकर से लिखनेगा और अगर आपको ये एक च्छ जाते हैं कि आप अच्छे से इंग्लिस लिखना सीख पाएं तो मैं यहीं बोलूँगे कि आप इसे डाउनलोड कीजिए और इसे सीखना शुरू कर दीजिए यानि कि जब तक आप कोसिस नहीं करेंगे आपको कुछ नहीं आएगा तो यहां पर आपको अच्छे से समझ में आ आपको वही चीजे सीखने पड़े कि छोड़ी बच्चे सीखते हैं तो अगर आप यह चीजे सीख जाते हैं तो आपको काफी जादा इंग्लिस आ जाएगी अगर आपको यह भी नहीं चीज आती तो आप खुछ सोचे कि आपका फ्यूचर क्या होगा तो मैं आपसे इतनी राय दूंगे आपको कि आप यह चीज सीखिए और अगर आप इससे नहीं सीखना चाहते तो किसी और तरीके से सीखिए बट सीखिए जरूर ठीके तो यहां पर आपको अच्छा लगा होगा या आप आप यहां पर अपने लिश्ट भी देखे होगी क्या के चीजे आपको स कीजिए पढ़ते रिजिए और हमेंसा अपनी लाइफ में खुश रिजिए